उत्रप्रदेश से एक बड़ी खबर आई है गोरकपुर के चिलुआताल थानकशेत्र में तड़के सुबा पाँच बजे आपती जनक अवस्था में पकड़े जाने पर प्रेमी ने प्रेमिका के भाई को गोली मार दी बाद में लड़की के परिजनों ने प्रेमी की पकड़ कर पिटाई कर दी जिससे उसकी मौत हो गई बता दे की हरीश का अपने ही गाउं के लड़की से दो साल से प्रेम संबंध चल रहा था देर रात सूरजपाल लड़की के घर में गया लड़की घरवालों ने उसे आपती जनक स्थिती में देख लिया सूरजपाल ने बिना जिसमें एक सूरजपाल नाम का व्यक्ति है जिसका कहीं प्रेम परसंग चल ला था वो अपने उसके चक्कर में किसी के घर में गया अपनी प्रेमका से मिलने तो रिपोर्टेडली जैसा पता चला है कि उसको बहार से बाकी घरवालों ने बंद कर लिया और सूरजपाल को ज जड़प हुई और उस जड़प में सूरजपाल को लाटी डंडे और धारदार हतियार से मारा गया जिसके उसकी मृत्यू हो गई है और जो इसकी प्रेमिका का भाई है उसको भी गोली लगी है जो अभी खत्रेख से बाहर बताया जा रहा है जिसे लखनूरी फर्क कर दिया जड़प में सुरफ ने इस्टिमाल करी लिए जो डंडे और धारदार पुलहरी वगए वह वी जब्त कियेगे हैं विदिक करवाई की जा रही है सार्य तीन विजा में फूर की लिए हमकी निकाला करीशो हमकी पकल ले ले अटाटानी अपड़ा पड़ा फला लोगाते अंधर के नमोख नहीं हमने नाथम रहा ना नह नमने नौतंब रहा नहां ना खुंध मौण माहिणी रहा है एनना में बॉला को पकल नहीं दर कृताला पर बाहर से लिए आए विए तो नंबर में डलना है कर बात से मोबाइल लिंग कर बंद हो गई है तब से मोबाइल नहीं कि बात ना वेले हम सी क्या करने जयात होते हैं अब हमके साड़ी तीन फोन के लग्का करेंगे लाना ना जान थे